Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज है सेवेंथ अक्टूबर 2020 और आज की Currentaffairs में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन है, नवंबर माह में ब्रिक्स का बारहवां शिखर सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रूस, ऑप्शन बी सही होगा। तो बारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन वर्चुअली आयोजित किया जाएगा और रूस की अध्यक्षता में आयोजित किया जाएगा और नवंबर में 17 नवंबर 2020 को आयोजित किया जाएगा। और इस ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में ये पहला अवसर है जब इस शिखर सम्मेलन को वर्चुअली आयोजित किया जा रहा है, ठीक है। तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कोविड नाइन्टीन संकट के दौरान सदस्य देशों के बीच सहयोग को और मजबूत बनाने पर केंद्रित होगा। और ब्रिक्स देशों के प्रतिनिधियों की बैठक का जो विषय रखा गया है वो है BRICS partnership for global sustainability, shared security and innovative growth, right. तो ये थीम रखी गई है, राइट। तो बात करते हैं ब्रिक्स देशों के बारे में। तो ब्रिक्स में इस समय पांच देश हैं जिनके नाम है ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका, राइट। तो इन फाइव कंट्रीज के नाम आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, हाल ही में वन्य जीव सप्ताह कब से शुरू हुआ है? तो आपके सामने जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें जो राइट आंसर है सेकेंड अक्टूबर, ऑप्शन ए सही होगा। तो भारत में प्रत्येक वर्ष वनस्पतियों और जीवों की सुरक्षा और उनके संरक्षण के उद्देश्य से दो से लेकर आठ अक्टूबर, राइट, टू टू एट, ठीक है, दो से लेकर आठ अक्टूबर के दौरान वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। पहला वन्य जीव सप्ताह सन उन्नीस सौ सत्तावन, नाइनटीन फिफ्टी सेवन में मनाया गया था और वन्य जीव सप्ताह दो हज़ार बीस में दो अक्टूबर से लेकर आठ अक्टूबर के बीच जो वन्य जीव सप्ताह मनाया जा रहा है उसकी जो थीम है वो है एक्सप्लोरिंग ह्यूमन एनिमल रिलेशनशिप, ठीक है। तो इस थीम को आप ध्यान रखेंगे। और साल उन्नीस सौ बावन में भारतीय वन्य जीव बोर्ड का गठन किया गया था और भारत के वन्य जीवों की रक्षा के दीर्घकालिक लक्ष्यों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए ये सप्ताह मनाने की शुरुआत की गई थी और उन्नीस सौ सत्तावन में इसे पहली बार मनाया गया था। बात करते हैं केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री की, तो वो हैं प्रकाश जावड़ेकर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, वर्ष दो हज़ार बीस का भौतिकी का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? तो यहाँ पर नॉमिनेशन हो चुका है, तो ऑप्शन यहाँ पर जो दिए गए इनमें जो राइट आंसर है रोजर पेनरोज को मिलेगा, रेनहार्ड गेंजल को मिलेगा, एंड्रिया घेज को मिलेगा। तो इस तरह से तीनों वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार मिलेगा। तो इस तरह से ऑप्शन आपका डी सही होगा, उपरोक्त सभी को, ठीक है।
तो वर्ष 2020 के फिजिक्स नोबेल पुरस्कार को दो भागों में विभाजित किया गया है। इनमें से आधा पुरस्कार रोजर पेनरोज को उनकी black hole formation is a robust prediction of the general theory of relativity, यानी कि ब्लैक होल की उत्पत्ति के सापेक्ष के सामान्य सिद्धांत का एक मजबूत पूर्वानुमान उनकी खोज के लिए दिया गया है। यानी कि केवल जो आधा हिस्सा है वो रोजर पेनरोज को मिला है, जो ऑप्शन ए में लिखे हुए, ठीक है। बाकी का जो नोबेल पुरस्कार का जो दूसरा हिस्सा है, ठीक है, यानी कि दूसरा जो आधा भाग है वो हमारी गैलेक्सी में केंद्र में सुपरमैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए रेनहार्ड गेंजल और एंड्रिया घेज को संयुक्त रूप से प्रदान किया गया है। यानी कि आप ध्यान रखेंगे कि जो नोबेल पुरस्कार फिजिक्स का दिया गया है उसका 50% जो पार्ट है वो रोजर पेनरोज को मिलेगा, जबकि 50% जो रिमेनिंग पार्ट है, बाकी का जो शेष पार्ट है, वो इन दो वैज्ञानिकों रेनहार्ड गेंजल और एंड्रिया घेज को 50% मिलेगा। इसकी जो राशि होती है वो आधी आधी वितरित कर ली जाएगी, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान रखेंगे। लेकिन ओवरऑल अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि किन वैज्ञानिकों को मिला है, तो इन तीन वैज्ञानिकों को ये प्रदान किया गया है। बात करते हैं फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार, तो ये Royal Academy of Sciences Stockholm Sweden द्वारा प्रदान किया जाता है, ठीक है। तो इन सब पॉइंट्स को आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में आईएसीसी ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे प्रदान किया है? तो आपके सामने जो ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर है रतन टाटा, ऑप्शन ए सही होगा। तो Indo American Chambers of Commerce IACC ने बिजनेस आइकन रतन टाटा को भारत यूएस की बिजनेस रिलेशनशिप में निभाई गई उनकी महत्वपूर्ण भूमिका और ग्लोबल लीडरशिप में हासिल की गई उनकी जीवन भर की उपलब्धि के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड प्रदान किया गया है। इस पुरस्कार की घोषणा आईएसीसी के वर्चुअल कार्यक्रम कोविड क्रूसेड अवार्ड 2020 के दौरान की गई है और ये पहला मौका है जब आईएसीसी ने किसी व्यक्ति को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया है, ठीक है। तो बात करते हैं आईएसीसी, भारत के राष्ट्रीय अध्यक्ष इसमें कौन है? पूर्णचंद्र राव सुपरमैन, ठीक है, उसका मुख्यालय मुंबई में है, राइट। तो यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध अभियान किसने शुरू किया है? तो इसका आंसर हो जाएगा सीएम अरविंद केजरीवाल ने, ऑप्शन ए सही होगा। तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में प्रदूषण के स्तर को कम करने के लिए प्रदूषण विरोधी अभियान युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध एक अभियान की घोषणा की है। दिल्ली सरकार द्वारा धूल हटाने के लिए एक विशेष विशेष प्रकार के एंटी डस्ट अभियान चलाने की इसने शुरुआत की है और अभियान के तहत पूसा कृषि संस्थान द्वारा विकसित एक तकनीक का इस्तेमाल पराली जलाने के खतरे को रोकने के लिए किया जाएगा। इसके अलावा सरकार प्रदूषण से संबंधित शिकायतों के लिए एक फोटो आधारित ऐप ग्रीन दिल्ली भी लॉन्च करेगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में वर्ल्ड हैबिटेट डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा फाइव अक्टूबर, ऑप्शन डी सही होगा। तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर साल अक्टूबर महीने के पहले सोमवार को वर्ल्ड हैबिटेट हैबिटेट डे मनाया जाता है और साल 2020 में ये दिन 5 अक्टूबर को मनाया जा रहा है। और ये जो दिन है वो दुनिया भर में हमारे कस्बों और शहरों की स्थिति पर प्रकाश डालने और सभी के लिए पर्याप्त आश्रय यानी कि घर की बुनियादी अधिकार को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। ये जो दिन है दुनिया को अब याद दिलाने के लिए मनाया जाता है कि अब सभी के पास अपने शहरों और कस्बों के भविष्य को आकार देने की शक्ति और जिम्मेदारी भी है। ठीक है, तो बात करते हैं 2020 के वर्ल्ड हैबिटेट डे की थीम की। तो थीम है housing for all a better urban future. ठीक है, तो ये थीम रखी गई है और संयुक्त राष्ट्र ने 1985 यानी कि सन 1985 इस वर्ष से हर साल अक्टूबर के पहले सोमवार को वर्ल्ड हैबिटेट डे मनाए जाने की घोषणा की थी। ठीक है, तो इस सब पॉइंट्स को आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किस राज्य की मशहूर मिर्च डले खुरसीनी को जीआई टैग प्रदान किया गया है? इस मिर्च को आप यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्किम, ऑप्शन सी सही होगा। तो सिक्किम की लाल चेरी मिर्च जिसे स्थानीय रूप से डले खुरसीनी बोला जाता है, उसने केंद्रीय उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार से भौगोलिक संकेतक यानी कि ज्योग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन यानी कि जीआई टैग प्राप्त किया है। इसे दुनिया के सबसे तीखी मिर्चों में से एक माना जाता है। डले खुरसीनी अभी स्थानीय बाजार में करीब चार सौ अस्सी रुपये प्रति किलोग्राम के हिसाब से बेची जाती है। और डले खुरसीनी को आ, सिक्किम की ओर से उत्तर पूर्वी क्षेत्रीय कृषि विपणन निगम लिमिटेड द्वारा दायर एक आवेदन के आधार पर भारत सरकार की जीआई रजिस्ट्री में शामिल किया गया है। ठीक है, तो बात करते हैं सिक्किम की, तो मुख्यमंत्री हैं पीएस गोले, राज्यपाल है Ganga Prasad. Right, next question है question number eight, the very extremely most nutty Asur tales for kid पुस्तक किसने लिखी है? तो आपके सामने जो ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर है आनंद नीलकांतन, ऑप्शन ए सही होगा। तो बाहुबली श्रृंखला के लेखक आनंद नीलकांतन ने अपनी पहली the very extremely most nutty Asur tales for kids शीर्षक बाल पुस्तक लिखी है, जिसे कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय के तहत पफिन्स पब्लिशर्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा प्रकाशित किया गया है। इस किताब की बात करें तो इसमें जुड़वां असुर कुडक्का और मंडक्का की कहानी के बारे में बात की गई है, जिन्हें स्कूल जाना अच्छा नहीं लगता है। ये पुस्तक उन बच्चों को भारतीय पुराणों के बारे में जान, जानने में मददगार होगी जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में लगे रहते हैं। इस पुस्तक के लिए चित्र शुभदीप रॉय ने तैयार किए। राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में ग्राम दर्शन योजना किसने शुरू की है? तो इसका आंसर हो जाएगा मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने, ऑप्शन ए सही होगा।
तो हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने डिजिटल रूप से ग्राम दर्शन शुरू किया है, जो राज्य की छह हज़ार एक सौ सत्तानवे ग्राम पंचायतों की विकास परियोजनाओं की डेटा तक पहुंच में अनुमति देगा। ग्राम दर्शन के शुभारंभ के साथ ही हरियाणा के प्रत्येक गांव की पूर्ण, चालू और आवश्यक विकास परियोजनाओं का विवरण डिजिटल रूप से उपलब्ध होगा। कोई भी व्यक्ति किसी भी ग्राम पंचायत का विवरण भी देख सकता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में स्मार्ट मिसाइल प्रणाली किस देश ने लॉन्च की है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत, ऑप्शन बी सही होगा। तो भारत ने पहली बार ओडिशा तट पर रक्षा सुविधा से supersonic missile assisted release of torpedo smart प्रणाली का सफल परीक्षण किया है। डीआरडीओ द्वारा विकसित smart anti submarine warfare operation के लिए हल्के एंटी सबमरीन टारपीडो सिस्टम की मिसाइल असिस्टेंट रिलीज है, जो कि टारपीडो रेंज से काफ़ी आगे है। लॉन्च में भारत की पनडुब्बी रोधी युद्ध क्षमता का प्रदर्शन भी किया गया। तो ये रही आज की वीडियो के टॉप टेन Currentaffairs क्वेश्चन जो कि आपने स्टडी किए। आगे देखते हैं कल की क्विज का आंसर। कल आपसे पूछा गया था किस राज्य ने चाय बागान श्रमिकों के लिए चाय सुंदरी योजना शुरू की है, तो इसका आंसर होगा पश्चिम बंगाल। दूसरा क्वेश्चन जीएस से रिलेटेड था, निम्न में से कौन सी संसदीय समिति सबसे बड़ी है, तो इसका आंसर होगा प्राक्कलन समिति। ठीक है, थर्टी कैंडिडेट्स में होते हैं, राइट। आगे देखते हैं यहाँ पर आज की Currentaffairs का, तो हाल ही में किस देश के साथ भारत का संयुक्त नौसेना अभ्यास बोंगो सागर शुरू हुआ है, ये आपको बताना है Currentaffairs की quiz के रूप में। और जो दूसरा क्वेश्चन जीएस का है, इसमें पूछा गया है किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति के लिए सुरक्षित रख सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार आया हुआ है, तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए। कभी-कभी क्या होता है कि, अ, राज्यपाल अगर चाहे तो अपने विवेक से किसी भी विधेयक को राष्ट्रपति की अनुमति के लिए सुरक्षित रखता है, तो वो कौन सा आर्टिकल है वो आपको बताना है। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर अवश्य बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।